सत्ता की गंदी लड़ाई चल रही है, लोगों को समझ नहीं आ रहा कि हम अपनी समझ से आए ले कि किसके पास जाएं, इन लोगों ने सरकार को एक तमाशा बना दिया है, अब आम आदमी पार्टी ही पंजाब को एक स्थिर सरकार दे सकती है, चन्नी साब को मैं कहना चाहता हूं कि पंजाब के लोग सबसे पहले पांच चीजे मांग रहे हैं, इन पांच चीजों पे वो तुरंट कारवाई करें, हम देख रहे हैं कि इस वक्त पंजाब में किस तरह से राजनेतिक माहौल है, राजनेतिक अस्थिर्ता बनी हुई है, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, सब्ता की गंदी लड़ाई चल रही है, लोगों को समझ नहीं आ रहा कि हम अपनी समझ से आए ले कि किसके पास जाएं, इन लोगों ने सरकार को एक तमाशा बना दिया है, अब आम आदमी पार्टी ही पंजाब को एक स्थिर सरकार दे सकती है, अच्छी सरकार दे सकती है, इमानदार सरकार दे सकती है तो केवल चार महीने रह गए हैं चार महीने के बाद जब चुनाव होंगे तो उसके बाद आमादमी पार्टी पंजाब को एक स्थिर और इमानदार सरकार देगी आपका जो प्रश्न था कि नए मुख्यमंत्री के लिए मेरा क्या संदेश है चन्नी साब को मुख्यमंत्री बनने पर मैं बधाई देना चाहता हूं और शुक कामनाय देना चाहता हूं हम तो चाहते हैं कि पंजाब का विकास हो पंजाब प्रग्ति के पत्थ पे आगे बढ़े चन्नी साब को मैं कहना चाहता हूं कि पंजाब के लोग सबसे पहले पांच चीजे मांग रहे हैं इन पांच चीजों पे वो तुरंत कारवाई करें कि नंबर एक कि आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने अपने मंत्री मंदल में दागी लोगों को शामिल किया है कि अरोप लग रहे हैं कि उन्होंने दागी अपसरों को में अच्छी एकूर्टंट्स प्रश्टों पर कि बैठाया है कि मैं उन से निवेदन करूंगा कि जितने दागी मंत्री में अब उते दागी विधायक हैं और यह जितने दागी अफसरियों इनको तुरंट हटाया जाए इनके खिलाफ पर्चे किये जाए और इन पे सक्से सक्त कारवाई की जाए यह पहली चीज पंजाब के लोग मांग कर रहे हैं एक मिनट टेक में दूसरी चीज बरगाडी कांड को लेके पूरे पंजाब की जनता बहुत नाराज है पंजाब की जनता चाहती है कि बरगाडी कांड के जो मास्टर माइंड थे उनको आज तक कोई सजा नहीं हुई और मास्टर माइंड कौन है यह मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कुमर विजय प्रताप सिंग जी की रिपोर्ट है चन्नी साब उस रिपोर्ट को उठा के देख ले उसमें नाम लिखे हुए 24 घंटे के अंदर उन पे कारवाई हो सकते उन्हें गिरफतार किया जा सकता बरगाडी कांड के दोशियों को कि पूरे पनजाब की आत्मा को शांती मिलेगी है तीसरी चीज़ कैप्टेन साब ने जो वादे किये थे कर चन्नी साब उन वादों säger करहें तो कहें कि captain साहब ने जूत बोला था मैं नी मानता character captain साहब ने रोजगार दूंगा सबको और जब तक रोजगार नहीं मिलेगा में रोजगार भतता दूगा बेरोजगारी रता वो भी रोजगारी बता तुरंट दिया जाना चाएए एक हफते के अंदर उसको हुआ कि ने पिली ख्रink वब पंजान्राइं करों के बम और का दो व्क्राइब को करने जोंच सब्रेंज्जरी चाहिए और कि में पता है कैंसे अग्रेंट केंसल हो सकते हैं तो पावर परचेज एग्रिमेंट कैंसल करें यह पाँचों चीज़ें करें चन्नी साहब यह मैं नहीं कहा रहा पंजाब की जंता मांग कर रही है क्या यह हो सकता है चार महीने अभी चन्नी साहब के पास चनाव के पहले मेरी तो 49 दिन की सरकार थी जब मैं पहली बार आया था 49 दिन के अंदर मैंने बिजली के रेट आधे कर दिया थे मैंने पानी मुफ्त कर दिया था दिली से करॉप्शन खतम हो गया था अगर 49 दिन के अंदर मैं इतने सारे काम कर सकता हूं, तो चन्नी साथ भी अधूरे काम वो सारे पूरे कर सकता हूं. अर्वीन जी मेंशनारे नियुजे इस वेशनारे को को रोगा हमादी पार्टी का पंजाए? हम ने बार-बार बोला है कि आपको ऐसा सीम फेस देंगे जिस पे आप सब लोगों को गर्व होगा पंजाब को गर्व होगा अब मैं एक लिट सुनी है सुनूँ अब मैं कल आख लोगों के सारे प्रश्णों के जवाब दूँगा कल डिटेंड प्रेस कॉंफरेंज हैं वह प झाल झाल